A very good morning dear kids, welcome back in today's online class at Tata Camp DAV Public School, मिठापूर आईए बच्चों, फिर से हम ये revision work हमारा जो चल रहा है ना, उसको continue करते हैं, ओके? So, मात्रा रस्वई के words के बारे में हमने previous वीडियो में reading, writing की practice कर ली, है ना? कर लिया ना आप सबने, जो work मैंने दिया था वो? Okay, so now we will read this lesson no.4, रविवार का दिन, इसमें भी आपको रस्वई की मात्रा के बहुत सारे words मिलेंगे, ओके? तो फिलहाल हम इसका reading करेंगे, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ क्या करना है, ओके? आपको भी मेरे पीछे-पीछे reading करना है और एक बार फिर से अपने आप reading करना है, खुद से, ओके? मेरे साथ अभी कर येगा, बाद मैं एक बार और reading के लिए मैं आपको बताती हूँ, ओके? लेसन नमबर फोर, रविवार का दिन रविवार का दिन आया, चीडिया तिनका पककड लाई, तिनका तिनका लाकर खर बनाया, अखिल डलिया भरकर दाना लाया, चीडिया दाना खाकर उड़ गई, आकाश पर काला बादल छाया, रिमजिम बारिश आ गई, चवी चत पर आई, फिर बारिश थम गई, चवी साइकिल पर बाजार गई, नारियल, किश्मीश, मिठाई लाई, तब अतिथी आया, मिठाई खाकर रविवार का दिन बिताया, ओके? और सारे सेंटेंस जब कम्प्लीट होते हैं, तब यह जो मार्क है ना, यह स्टेंडिंग लाइन यह वाला, इसको कहते हैं, फुल स्टॉप, ओके? इसको पंक्चियोशन मार्क कहते हैं, तो यह है, हिंदी में फुल स्टॉप ऐसे होता है, ओके? इंग्लीश और गुजराती में फुल स्टॉप जैसे डॉट होता है, इंग्लीश में डॉट होता है, वैसे हिंदी में ऐसा फुल स्टॉप होता है, कोई भी सेंटेंस जब कम्प्लीट होता है, तब हम फुल स्टॉप लगाते हैं, ओके? तो ये reading आप एक बार और करिएगा reading की practice After that I am giving you one assignment work आपको मैं कुछ words के नीचे underline करती हूँ वो words आपको अपनी हिंदी CW notebook में 2-2 times लिखने हैं ओके notebook में top of the page आपको date लिखनी है जिस दिन वीडियो अपलोड हो रहा है school website में वो date लिखनी है आपको ओके और आपको ये words जो मैं underline अभी करके दे रहे हूँ ये 2 times लिखने हैं How many times? 2 times ओके so read करके फिर write करना है ये words आपको जैसे चवी तो चवी बोलना भी है और लिखना भी है कभी ऐसा होता है कि मैं same word पर underline करती हूँ तो आपको one ignore करना है okay done तो ये सारे words 2-2 times लिखने है reading and writing तो आज का वोक क्या क्या हुआ आपको ये lesson number 4 read करना है और क्या याद रखना है जब reading करते हैं हर बार मैं बताती हूँ और एक बार बता देती हूँ जो word आप read करते हूँ उसके नीचे नीचे आपकी ये index finger जाती रहेगी okay और उसके बाद ये मैंने जो underline word किये है उसको आपको read फिर से एक बार read करते करते अपनी हिंदी cw not book में two times लिखना है how many times? two times so that's all for today thank you bye bye